अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv। दोस्तों, हमारे मुल्क पाकिस्तान में भिखारी लोगों की कोई कमी नहीं है। इवन अब तो ये लोग इतने एडवांस हो गए हैं कि सौ रुपये से कम भीख तक नहीं लेते। वैसे तो ये धंधा बड़े ही अरूज पर है, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको फ़कीरों के ऐसे ड्रामे दिखाऊंगा जिन्हें देखकर आपका इंसानियत पर से भरोसा ही उठ जाएगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, अगर आपने कभी लोकल ट्रांसपोर्ट में सफ़र किया हो तो आपने अक्सर औरतों को गाउन पहनकर भीख मांगते हुए देखा होगा। पर क्या हो अगर कोई रन मुरीद अपनी बीवी का गाउन पहनकर भीख मांगना स्टार्ट कर दे। वेल, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे डॉल्फिन पुलिस ने रिकॉर्ड किया था। इसमें इन्होंने एक नकाबपोश हसीना को अरेस्ट किया क्योंकि इस बिल्लो रानी की चाल कुछ ठीक नहीं थी। इन्हें शक हुआ कि ये कोई और ही मखलूक है जो भेस बदल कर भीख मांग रही है। जब पुलिस वालों ने इस बाजी से नकाब उतारने के लिए कहा तो इसका असली रूप देखकर पुलिस वालों को भी हार्ट अटैक आ गया। असल में ये हट्टा कट्टा लड़का था जो गाउन पहनकर और मुकम्मल नकाब करके भीख मांगता था। एनीवे, जो भी हो, ये बाजी तो अब किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही।
有人。
दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसे लाहौर के बागबानपुरा टाउन में दो पुलिस वालों ने रिकॉर्ड किया था। इसमें एक नौजवान शख्स व्हील चेयर पर बैठा हुआ था और इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे एक बाजू और एक टांग से माजूर हो। इसकी बीवी इसकी व्हील चेयर को घसीट रही थी और ये दोनों भीख मांग रहे थे। वेल, एक पुलिस वाले को इन दोनों पर शक हुआ और इसने इन्हें रोक लिया। पुलिस वाले ने जब इसकी टांग और बाजू को हाथ लगाकर चेक किया तो इसे दाल में कुछ काला लगा। फिर पुलिस वाले ने अपाहिज भिखारी को खड़ा होने के लिए कहा। मजे की बात यह है कि इस पुलिस वाले के छित्तर में इतनी शिफा थी कि भिखारी एक सेकंड से भी कम वक्त में सेहतयाब हो गया और उठकर खड़ा हो गया। बहरहाल जो भी हो, पाकिस्तान के भिखारी वाकई ही में प्रो हैं। दोस्तों, आप सब ने कहीं ना कहीं इस तरह की स्पेशल सवारी और इस पर मौजूद दोनों टांगों से माजूर फ़कीरों को देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि ये लोग आखिर में इस पर बैठते कैसे हैं? वेल, इस पुलिस वाले ने एक राह चलते हुए माजूर फ़कीर को चेक करने के लिए इसे रास्ते में ही रोक लिया। जब पुलिस वाले ने इस बाबे को अपनी गाड़ी से उठकर खड़े होने के लिए कहा तो छित्रों के डर से ये ढोंगी जो दोनों टांगों से माजूर होने का नाटक कर रहा था, पुलिस वाले के सामने फौरन ही आकर खड़ा हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन्होंने जब इसे चलने का कहा तो ये दौड़ना शुरू हो गया। वेल, इस तरह के नमूने आपको पाकिस्तान के अलावा और कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे।
दोस्तों, आप सबने सुना होगा कि कभी कभार चोरों को भी मोर पड़ जाते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। इस वीडियो में एक भिखारी सड़क के दरमियान में माजूरों की तरह बैठकर लोगों से भीख मांग रहा था। इतने में एक शख्स इसके पास आया और इसे पैसे देना स्टार्ट कर दिए। जब ये पैसे दे चुका तो इसने बड़ी फर्माबरदारी से माजूर बाबा जी से पूछा कि इन्हें कुछ और चाहिए, तो बाबा जी ने दुआ कर दी। पर यह बंदा बाबा जी से बड़ा फ्राडिया था। इसने बाबा जी को चकमा दिया और इनका गुल्लक उठाकर वहां से भाग पड़ा। मजे की बात यह है कि जब बाबा जी ने अपनी जमा पूंजी लुटते हुए देखी तो इनको भी पर लग गए और ये भूल गए कि ये तो अपाहिज थे। बाबा जी तो एक सेकंड में माजूर से वन टू फाइव बन गए थे। एनीवे, जो भी हो, ढोंगी भिखारियों को एक्सपोज करने का इससे मजेदार तरीका और कोई नहीं हो सकता। दोस्तों, दुनिया में सबसे लाचार इंसान वो है जो कि माजूर हो। ऐसे लोगों को देखते ही इनकी मदद करने का दिल करता है, लेकिन कुछ लोग चंद सिक्कों की खातर इतने लालची हो जाते हैं कि खुद को अपाहिज और माजूर बना लेते हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें इसी तरह का एक भिखारी लाहौर के अंदर पुलिस के हाथों चढ़ गया था। ये लोटा बैसाखियों पर चलकर लोगों से भीख मांग रहा था। असल में ये शापर बिल्कुल ठीक था। वेल, पुलिस वालों ने भी इसे ख्वार करने के लिए इसे चलने को कहा। पहले तो इस शैम्पू ने पुलिस वालों को चूना लगाने की कोशिश की और कहा कि ये असली माजूर है, लेकिन इनमें से एक पुलिस वाले ने गुस्से में आकर इसे थप्पड़ झाड़ दिया और दूसरे ने तो इसकी बैसाखियां ही छीन ली। वेल, जब इसको पता चल गया कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट होने वाला है तो इस हाजी साहब ने ऐसे चलना स्टार्ट कर दिया जैसे इसे कोई नई जिंदगी मिल गई हो। अब इससे ज्यादा जिल्लत और भला क्या हो सकती है। दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें एक पुलिस वाला एक ढोंगी फकीर का सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहा है। ये शैम्पू अपना एक बाजू कमीज के अंदर छुपाकर अपाहिज होने का नाटक कर रहा था। असल में ये एक पौडरी था और ऐसी कंडीशन बनाकर अपने चर्स के पैसे इकट्ठे करता था। लेकिन जब ये ट्रैफिक वार्डन के हत्थे चढ़ा तो इसने सबके सामने इसकी कमीज उतरवाकर अंदर से बाजू बरामद कर लिया। लेकिन जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इस चरसी के चेहरे पर जरा भी शर्मिंदगी नहीं थी, बल्कि ये ऐसे खुश हो रहा था जैसे इसने कश्मीर फतह कर लिया हो। वेल, लाइफ में इतना कॉन्फिडेंस तो होना ही चाहिए।
ਓ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ, ਓ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰ ਲੈ।
दोस्तों, जाली फकीर ज्यादातर अपनी टांग या बाजू कटा होने का धोखा करके लोगों से पैसे मांगते हैं, हालांकि अंदर से ये चंगे भले होते हैं। ये जो डुप्लीकेट फकीर आप देख रहे हैं ये भी इन्हीं में से एक था। ये सड़क के दरमियान अपनी गद्दी पर बैठकर एक टांग कटी होने का नाटक करके लोगों से पैसे मांगता था, पर पुलिस वालों ने भी इसकी नौटंकी देकर इसका सॉफ्टवेयर अपडेट करने का फैसला कर लिया था। इन्होंने इसे पकड़ लिया और सीधा खड़ा होने के लिए कहा।
पहले तो इस फ़कीर ने शोदा बनने की कोशिश की, लेकिन जब इसे पता चल गया कि इसे छित्तर पड़ने वाले हैं तो इसने पुलिस वाले के आगे हाथ जोड़ने और पाँव पकड़ने शुरू कर दिए। आखिरकार दो पुलिस वालों ने मिलकर इसे खड़ा किया और ये सही सलामत दोनों टांगों पर खड़ा हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि खड़े होते ही इसने पुलिस वालों से अपना बाजू छुड़वाया और अपनी गद्दी उठाकर वहां से भाग गया। वेल, ये नज़ारा वाकई ही में देखने लायक था। दोस्तों ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसमें पंजाब पुलिस ने एक जहाज को पकड़ा था। सबसे पहले पुलिस वालों ने इस शापर से लाठी ली जिसके सहारे चलकर ये लोगों को बेवकूफ बनाता था। मजे की बात यह है कि लाठी के बगैर भी ये बिल्कुल सही सलामत खड़ा हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस शैम्पू ने अपना एक हाथ भी पट्टी से इस तरह कवर किया हुआ था कि इसे देखकर ऐसा लगता था जैसे इसका हाथ कटा हुआ है। लेकिन जब पुलिस वाले ने इसकी पट्टी उतारी तो नीचे से सही सलामत हाथ भी नमूदार हो गया। लेकिन ये ढीठ फिर भी अपनी गलती मानने को तैयार नहीं था और बार बार यही कह रहा था कि ये तो मस्कीन है। बहरहाल जो भी हो, ये बंदा वाकई ही में चित्रों के लायक है। दोस्तों नॉर्मली जब हम किसी बुजुर्ग या बड़ी एज वाले बंदे को भीख मांगते देखते हैं तो हमें उन पर तरस आता है, लेकिन ये जो ढोंगी बाबा आप दिख रहे हैं इसे देखने के बाद तो बंदा तमीज के दायरे से भी बाहर आ जाएगा। ये चुलबुल चाचू अपना एक बाजू कपड़ों के अंदर छुपाए सड़क पर भीख मांग रहे थे कि एक पुलिस वाले को इन पर शक हो गया। वो इनके पास आया और इसे अपना बाजू बाहर निकलने के लिए कहा। पुलिस वाले को देखकर बाबा जी को समझ आ गई कि आज तो छितरों छितरी हो जाना है, इसलिए इसने छितरों से बचने के लिए बड़ी फर्माबरदारी का मुजाहरा किया और अपना छुपाया हुआ बाजू खुद ही बाहर निकाल दिया। वेल पुलिस वाले तो ना किया हुआ जुर्म भी कबूल कर लेते हैं और ये शैम्पू तो फिर भी सरेआम फ्रॉड कर रहा था। एनीवे किसी भी बूढ़े बंदे के लिए इससे ज्यादा रुसवाई और भला क्या हो सकती है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haidertv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।